अध्याय दस, द स्माइल विद गोल्डन विंग्स। Varanasi के प्राचीन शहर में एक भक्त और धर्मी गृहस्थ रहता था। वह अपनी प्यारी पत्नी और तीन बेटियों के साथ एक मामूली घर में रहता था। हालांकि त्रासदी तब हुई जब गृहस्वामी का समय से पहले निधन हो गया, अपने पीछे आर्थिक संघर्षों के बोझ तले दबे परिवार को छोड़कर। उन्हें नहीं पता था कि उनके दिवंगत पति और पिता एक शानदार सुनहरे हंस के रूप में पुनर्जन्म लेंगे। सुनहरे हंस ने अपने पिछले मानव जीवन की स्मृतियों और लक्षणों को बनाए रखा, अपने पूर्व अस्तित्व के अनुभवों और भाषा को भूलने में असमर्थ। उनके पिछले जन्म से उनके परिवार के साथ मजबूत बंधन ने उन्हें प्रभावित करना जारी रखा और उन्हें वाराणसी जाने के लिए मजबूर होना पड़ा, जहां अब उनकी पत्नी और बेटियां रहती हैं। डॉट जैसे ही वह अपने पुराने घर के पास पहुंचा, वह एक गहरी उदासी महसूस किए बिना नहीं रह सका। कभी समृद्ध परिवार अब फटे पुराने कपड़ों में रहता था, उनकी भौतिक संपत्ति चली गई। उनकी कठिनाइयों के बावजूद उन्होंने अपनी पत्नी और बेटियों को अत्यधिक खुशी के साथ गले लगाया और उन्हें अपनी असली पहचान बताई। जाने से पहले उन्होंने उदारतापूर्वक उन्हें अपना एक सुनहरा पंख भेंट किया, जिसे वे अपनी गरीबी दूर करने के लिए बेच सकते थे। उस क्षण से सुनहरा हंस वाराणसी में रुक-रुक कर आता था। हर बार लौटने पर अपने परिवार को एक और सुनहरा पंख देता था। उनकी बेटियां हंस के परोपकार से संतुष्ट थी, उसकी उदारता की सराहना कर रही थी। हालांकि उनकी पत्नी ने एक अलग मकसद रखा। लालच ने उसके विचारों को भस्म कर दिया था और उसने धन के लिए एक त्वरित मार्ग की कल्पना करते हुए हंस से सभी सुनहरे पंखों को गिराने की योजना बनाई। उसने अपनी बेटियों के साथ अपनी योजना साझा की, लेकिन उन्होंने संभावित परिणामों को पहचानते हुए उसके इरादों का विरोध किया। अगली बार जब हंस आया तो संयोग से बेटियां अनुपस्थित थीं। मौका पाकर पत्नी ने बड़ी चालाकी से हंस को गले लगा लिया और उसे अपने पास खींच लिया। हंस से अनभिज्ञ एक क्रूर जाल उसका इंतजार कर रहा था। एक ही क्रूर प्रहार में उसने उसके सारे पंख उखाड़ दिए, जिससे उसका खून से लथपथ शरीर एक पुराने लकड़ी के बक्से में गिर गया। उसे निराशा हुई जब उसने सुनहरे पंखों को इकट्ठा करने का प्रयास किया तो उसने पाया कि उसके पास सामान्य पंख थे। अपने पति की इच्छा के विरुद्ध हंस के जादुई पंख एक साधारण पक्षी के पंखों में बदल गए थे। डॉट जब बेटियां घर लौटीं तो उन्होंने अपने पिता को घायल पाया और उनके सुनहरे पंखों को छीन लिया।
जो विश्वासघात हुआ था उसे समझते हुए उन्होंने तुरंत घायल हंस की देखभाल की, उसकी देखभाल की और उसे स्वास्थ्य के लिए वापस लाया। समय और उनकी समर्पित देखभाल के साथ उसके पंख धीरे धीरे वापस बढ़ने लगे, हालांकि वे अब अपने पूर्व जादू से प्रभावित नहीं थे। एक बार जब उसके पंख पूरी तरह से विकसित हो गए और उसने उड़ने की अपनी क्षमता वापस पा ली, तो हंस को पता चल गया कि यह घर से भागने और हमेशा के लिए वाराणसी से गायब होने का समय है। डॉट उस दिन के बाद से सुनहरी पंखों वाली मुस्कान शहर से गायब हो गई, फिर कभी दिखाई नहीं दी। सुनहरा हंस अब लालच और छल के चंगुल से मुक्त हो गया, अपने अनुभवों से सीखे हुए सबक को अपने साथ लेकर एकांत यात्रा पर निकल पड़ा। उनकी कहानी ने लोभ के विनाशकारी परिणामों और करुणा और अखंडता की स्थायी शक्ति की चेतावनी के रूप में कार्य किया। और इसलिए सुनहरे पंखों वाली मुस्कान की कहानी वाराणसी में एक किंवदंती बन गई, जो पीढ़ियों से दिल की पवित्रता को संजोने और प्यार और सदाचार में पाए जाने वाले सच्चे धन की सराहना करने के लिए एक अनुस्मारक के रूप में पारित हुई।